जम्मू कश्मीर के तमाम बड़े नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने जा रहे हैं और इसको लेकर के कश्मीर की राजनीति गर्मा गई है। जम्मू कश्मीर से जुड़े हुए और फ़िल्म डायरेक्टर अशोक पंडित जी हैं जो वहाँ के जो है सारी जमीनी हकीकत को जानते हैं। सर, आप इस जो ये नेता मिल रहे हैं जम्मू कश्मीर के इतने दिनों बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, किस तरह से देखते हैं आप इसको, इस मामले को?
मैं इस पूरे प्रोसेस को का खंडन करता हूँ और इस पूरे प्रोसेस को सपोर्ट नहीं करता मैं, और उसके कारण है। सबसे पहला कारण तो ये है कि ये जो सांप कश्मीर में पल रहे हैं, जो जिन जिनका अस्तित्व खत्म हो चुका था 5 अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को, आपने इन सांपों को फिर जिंदा कर दिया। ये वो लोग हैं जो जिना है, ये वो लोग हैं जो हिंदुस्तान की अस्मिता में बिलीव नहीं करते हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने कश्मीर में आतंकवाद को पैदा किया, पनपाया, बड़ा किया। ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को, पुलिस ऑफिसर्स को, लोकल्स को मारा, काटा, उनकी जानें ली हैं। ये वो लोग हैं जो, जो हर वक्त देश के खिलाफ इन्होंने स्लोगन्स दिए हैं। ये वो लोग हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं मेरे निर्वासन के, मेरे जेनोसाइड के और मेरे एथनिक क्लींजिंग के लिए। इन्होंने कभी भी ऐसे कोई चीज़ सबको सपोर्ट नहीं किया है जो हिंदुस्तान के हित में है। इनके साथ बातें करना और इनके साथ बैठकर कश्मीर के फ्यूचर के बारे में बातें करना, मेरे हिसाब से, जो कि मैं विक्टिम हूँ टेररिज्म का, मेरे हिसाब से ये बहुत ही गलत स्टेप है। और ये स्टेप जो है खुदा ना खास्ता कश्मीर को फिर पीछे ले जाएगा कम से कम 10 साल, क्योंकि आपने एक ऐसे लोगों को फिर जिंदा किया है जो, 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 जो टेररिज्म में बिलीव करते हैं। अब आपने नई जान दे दी उनमें, ये ख़त्म हो चुके थे। आपने बहुत सही तरीके से इनको बंद करके इनकी, इनका अस्तित्व ख़त्म कर दिया था। और कारण क्या है, कोई भी कारण, कोई भी पॉलिटिकल रीज़न भी हो, वो मुझे कन्विंस नहीं करेगा as a victim of terrorism, as a Kashmiri Hindu और एज एन इंडियन कि, कि, कि इस कारण की वजह से हमने सोचा इनको बुलाएँ। और मैं बहुत ही स्पष्ट रूप से आप लोगों के द्वारा ये कहना चाहता हूँ, एबीपी न्यूज़ चैनल के द्वारा, कि कोई भी पॉलिटिकल प्रोसेस कश्मीर का, कश्मीर के ऊपर वो कश्मीरी हिंदुओं के इन्वॉल्वमेंट के बगैर पूरा नहीं हो सकता।
जम्मू का कोई भी पॉलिटिक्स कश्मीर के, जम्मू के डोगरों को इन्वॉल्व किए बगैर नहीं हो सकता, वहाँ के लोगों को इन्वॉल्व किए भी नहीं हो सकता। टेररिस्टों को इन्वॉल्व करना, क्योंकि मैं, मेरे हिसाब से ये टेररिस्ट ही है, टेररिस्ट सपोर्टर टेररिस्ट ही होता है आ, कश्मीर के प्रोसेस में। तो मुझे लगता है कि ये ये विफल होगा। और आप देखिएगा कल जैसे ही ये आ, अपने मीटिंग से बाहर निकलेंगे, मेरे हिसाब से तो ये पीएमओ जाने के लायक नहीं है, ये बेइज्जती है हमारे इतने कर्मठ, इतने विश्वासरू जो हमारे प्राइम मिनिस्टर जिन जिनके हम बहुत बड़े फैन हैं नरेंद्र मोदी जी के, ये नरेंद्र मोदी जी के दरबार में, नरेंद्र मोदी जी के ऑफिस में बैठने के लायक नहीं मेरे हिसाब से।
तो जैसे कि केंद्र शासित प्रदेश को राज्य का दर्जा देने की बात चल रही है, वहाँ विधानसभा चुनाव हो, वहाँ पे और भी जो है लोगों में एक जो है सुकून हो और उसका विकास हो सके, इन सब मुद्दों पे बात चल रही है। तो फिर आपको क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी को किससे मिलना चाहिए था, वहाँ के किन लोगों से मिलना चाहिए था?
देखिए राजीव जी, बहुत सिंपल है। मैं नरेंद्र मोदी जी के पॉलिटिकल एक्यूमेन के, के लेवल का नहीं हूँ मैं। मैं बहुत ही साधारण एक आम आदमी की तरह बात करूंगा। पाँच अगस्त 2019 को एक नया कश्मीर पैदा हुआ, जम्मू कश्मीर लद्दाख पैदा हुआ। सत्तर साल का जो कैंसर था 370 का वो और पैंतीस ए का वो निकाल दिया, हटा दिया गया। और ये काम सिर्फ नरेंद्र मोदी ही कर सकते हैं। ये आगे सौ साल भी नहीं कोई कर सकता था, पीछे सौ साल भी किसी ने नहीं किए, सत्तर साल भी किसी ने नहीं किए, जिसके लिए हम बहुत दिल से आभारी हैं इस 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 इस, इस सॉलिड कर्मठ प्रधानमंत्री से, नरेंद्र मोदी जी से। इसलिए हम हम चाहते भी, दिल से चाहते हैं हमारे इस प्रधानमंत्री को, और देश अगर बचेगा तो वो इस, इसी इन्हीं प्रधानमंत्री की वजह से बच, बचेगा। मेरा ये मानना है, या हमारा ये मानना है कि पाँच अगस्त 2019 के बाद एक नई लहर कश्मीर में, जम्मू में, लद्दाख में दौड़ी और एक नई नई एक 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 जनरेशन खड़ी हुई। वो नए लोग खड़े हुए, कश्मीर के मुसलमान, कश्मीर के हिंदू, कश्मीर, जम्मू के डोगरे, लद्दाखी, उन्होंने कश्मीर को एक अपने अपने जगह को एक नए रूप में देखा और एक कॉन्फिडेंस बढ़ा उनका। ये जो नया नई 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 जो पौध कश्मीर के पॉलिटिक्स में एंटर किया, अब पंचायत इलेक्शंस देख लो या कॉर्पोरेशन इलेक्शंस देख लो, जिन्होंने हिंदुस्तान के झंडों झंडे को कश्मीर में फहराया पांच अगस्त तीन सौ उन्नीस दो हजार उन्नीस के बाद, मेरे हिसाब से वो लोग हिस्सा होने चाहिए थे इस प्रोसेस के। वो नए लोग जिन्होंने हिंदुस्तान में बिलीव किया, जिन्होंने अपनी जान पे खेल के इस इस देश के साथ खड़े हुए, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो डोगरा हो, चाहे वो लद्दाखी हो, ये जो नई नए नए जो फेसेस थे, नई जो एनर्जीज थी, उनको इन्वॉल्व करना चाहिए था। तो चीजें कॉन्फिडेंस होती, क्योंकि अंदर से वो हिंदुस्तानी है। इन लोगों के साथ बैठ के ये मेरे हिसाब से टाइम का जाए। और चूंकि आपने इन्हीं लोगों को बुलाया, ये यूजुअल सस्पेक्ट्स है, ये जो नई फौज खड़ी हुई थी, ये जो नए लोग खड़े हुए थे, जिन्होंने आप पे विश्वास किया, जिन्होंने जो जो देश पे विश्वास करते हैं, उनका मनोबल टूटा है। मैं ये सोच रहा हूं कि यार मैंने जान पे खेल के, मैंने रिस्क लेके, मैंने 370 के बाद सड़कों पे आया, मैंने झंडा लहराया, मैं देश की बात करता हूं और मुझे साइड में रखकर आपने उन्हीं लोगों को बुलाया जो लोग इस देश के खिलाफ हैं, जो लोग 370 बरकरार रखना चाहते हैं, जो लोग जिन्होंने टेररिज्म को पनपाया, जिन्होंने टेररिज्म को पाला और जिन्होंने एक पूरी की पूरी कौम साढ़े तीन चार लाख कश्मीरी हिंदुओं को आ, का वहां से निर्वासन किया, वहां से निकाला, उन पर भरोसा कैसे कर सकते हैं? मेरा सवाल सिर्फ सिंपल है, आप ऐसे लोगों पर भरोसा कैसे कर सकते हैं? इसका मतलब हम जो कि देश से प्यार करते हैं, देश के साथ खड़े हैं, आपके साथ खड़े हैं, क्या हमने गलती की? क्या हम टेररिज्म के खिलाफ बात कर रहे हैं? क्या हमारी गलती है इसलिए आप हमको नहीं पूछ रहे हो या हमारे लोगों से नहीं पूछ रहे हो? क्या हमारी ये गलती है कि हमने झंडा लहराया? क्या हमारी ये गलती है? कश्मीरी हिंदुओं की बात कर रहा हूं। आज अगर कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा है, उसमें कश्मीरी हिंदुओं ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। हमने अपनी जानें दी हैं, हमने हिंदुस्तान जिंदाबाद कश्मीर में तब चिल्लाया, तब जोर जोर से चीखते थे जब वहां पर किसी की हिम्मत नहीं होती थी बात करने की। हमने वहां पर देश के गुणगान किए हुए हैं और जाने दी हैं, हत्याएं हुई हमारे हिंदुओं की वहां पर 1990, 1998 में और इतने इतने सालों तक। तो दुख होता है। आज इस पूरे प्रोसेस से जो जो इन्होंने फिर इनको बुलाया है, हमारा कॉन्फिडेंस शैटर हो गया है, हमारा दिल टूट गया है, हम दुखी हो गए हैं कि अल्टीमेटली फिर ये क्या ये क्या पॉलिटिक्स है और इस पॉलिटिक्स में हम तो बिलीव नहीं करते।
दिल्ली में जो कल एक्शन होने जा रहा है, क्या इसका रिएक्शन जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा?
ये देखिए, रिएक्शन तो बाद में पता चलेगा मैं क्या बोल सकता हूं, लेकिन मैं इतना बता सकता हूं कि कल ये पूरी जो मीटिंग है ये बहुत बड़ा डिजास्टर होने वाला है। ये एक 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 मजाक बन के होगा और आप देखिएगा कि ये जितने भी जो बुलाए गए हैं ये बाहर आके जो नंगा नाच करेंगे और जिस तरीके से पाकिस्तान का गुणगान करेंगे और जिस तरीके से सरकार को गलियाएंगे और जिस तरीके से बदतमीजियां करेंगे और जो जो बातें करेंगे, आपने पाकिस्तान को भी एक्टिव कर दिया है। आपने पूरी दुनिया में ये खबर दे दी है कि हाँ ये लोग इंपॉर्टेंट हैं अभी भी कश्मीर के पॉलिटिक्स को लेकर। आपने इनको सर्टिफाई कर दिया वापस और ये आपको ये ये आपको इसका इसका फल भुगतना पड़ेगा।
एक और सवाल कि सर, आप शुरू से बचपन से जम्मू कश्मीर की जमीनी हकीकत से जुड़े हुए हैं, उसको जानते हैं। अगर वहां पे शांति बहाल हो रही है 370 के बाद और वहां पे राज्य का दर्जा उसे दिया जाए, वहां पे विधानसभा चुनाव हो, तो इसके लिए अब केंद्र सरकार को क्या करना चाहिए और वहां की कौन से ऐसे लोग हैं जिनसे जो है मिल बैठकर बात होनी चाहिए ताकि जो है जो राज्य बने वो वहां पर सुख शांति हो?
उन सारे लोगों को इन्वॉल्व करो जो हिंदुस्तान में बिलीव करते हैं, जो हिंदुस्तान की अस्मिता में बिलीव करते हैं, उन सारे लोगों को इन्वॉल्व करो। हैं बहुत सारे लोग हैं, कश्मीर में भी हैं, जम्मू में भी है, लद्दाख में भी हैं, आएंगे सब सामने। और आपके साथ बाकायदा कंधे से कंधे मिलाकर जो है वहाँ पर पॉलिटिक्स में या वहाँ को, वहाँ पर शांति बहाल करने में लोग खड़े हो जाएंगे। फिर इलेक्शन होगा, कौन जीते कौन हारे वो तो बात की बात है, लेकिन चाबी अगर आप आतंकवादियों के हाथ में दोगे तो फिर आत्म-, आतंकवादी पनपेगा ना।
मतलब ये जो लोग मिलने जा रहे हैं इनको पूरी तरह से दरकिनार करके ही आगे की राजनीति होनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इनको, इनको सामने लाना ही, इनको इलेक्शन में खड़े होने दो ना। ये पॉलिटिकल इलेक्शन में खड़े हो, होना चाहेंगे, चाहेंगे, इनको रोकेगा कोई नहीं। ये पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मैं समझता हूँ, ये बाकायदा पॉलिटिकल पार्टीज हैं और पॉलिटिकल प्रोसेस में ये हिस्सा लेने का हक है इनको, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन इनको, इनको इंपॉर्टेंस देके, इनसे बातचीत करके और ये जताना कि आपके बगैर जो है वहां का पॉलिटिकल प्रोसेस नहीं हो सकता, और आपने यही इंडिकेशन दिया है, आपने देश में यही मैसेज दिया है, आपने पूरे देश दुनिया में ये मैसेज दिया कि भैया इनका अस्तित्व है अभी। तो मुझे लगता है कि ये भी बहुत बहुत बड़ी गलती है और ऐसा ना हो कि ये भी वही गलती करें जो कि कांग्रेस ने इतने साल किया कश्मीर में।
तो ये अशोक पंडित जी थे जिनका कहना है कि जो जम्मू कश्मीर के नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने जा रहे हैं उसका उस एक्शन का रिएक्शन भी कश्मीर में देखने को मिल सकता है और ये प्रधानमंत्री की एक गलती भी हो सकती है जिसे हो सकता है कि स्वीकार न किया जाए। कैमरामैन जावेद के साथ राजेश त्रिपाठी, एबीपी न्यूज़, मुंबई।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।